DTA Bhagalpur is back again, आपकी सीटेट की सफलता का सर्वोत्तम साथी। आइए मित्र, 24 दिसंबर 2021 ऑनलाइन परीक्षा में पूछे गए ईवीएस के दमदार प्रश्न। पहला प्रश्न है, वह जंतु कौन सा है जो अपने कानों को अलग-अलग दिशा में बहुत हद तक घुमा लेता है? अरे यार, ये तो बाघ का है ना बात, है ना। माने आवाज़ को इकट्ठा करने के लिए, बाहरी आवाज़ को इकट्ठा करने के लिए क्या करता है, अलग-अलग यानी आवाज़ को इकट्ठा करता है, कानों को घुमा सकता है, है ना। साथ ही साथ इनकी मूछें काफ़ी संवेदनशील होती हैं, पत्तियों के द्वारा सरसराहट, हिलने की आवाज़ जंगलों में, मनुष्य के द्वारा हिलने की आवाज़ या हवा के द्वारा हिलने की आवाज़, अलग-अलग रूप में अंतर कर सकता है इनकी संवेदनशील मूछों के द्वारा। इनकी दहाड़ तीन-तीन किलोमीटर तक सुनी जाती है। ये आठ, ये छह गुना तक मनुष्य के वनस्पत देख सकते हैं। आप जानते हैं ना, जो बाघ होता है, चीता वगैरह होता है, शेर वगैरह, ये सब क्या छह गुना ज़्यादा दूर तक देख सकते हैं और चार गुना तक बाज, चील, गरुड़, है ना, गिद्ध वगैरह। तो खैर साहब, हमारा फोर नंबर उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, उस कार्यकलाप को चुनिए अन्य कार्यकलाप से भिन्न है। चाय बनाना, तैरना, कंघी करना, आटा गूंथना। चाय बनाने में पानी चाहिए, तैरने में वाटर, आटा गूंथने में पानी। किसमें नहीं चाहिए पानी? कंघी। यही तो भिन्न है, ऑड है, अलग है, डिफरेंट है। So three will be the right answer. Next कहता है प्रश्न, देखें, शकरखोड़ा पक्षी, कोयल। कोयल क्या करता है? अपना घोंसला नहीं बनाता है। कौवा इस पक्षी के लिए घोंसला बनाता है जिसमें ये अंडे रख देता है। तो बी का तो वन नंबर जाएगा, इस बात की गारंटी है। बी का क्या? वन। बी का टू है, बी का फोर है, बी का थ्री है, बी का वन है। तो यही तो हमारा उत्तर होगा, एकदम बिल्कुल प्रेजेंस ऑफ माइंड। देखिए ना, फोर नंबर में आपका बी का क्या लिया है? वन लिया गया है, और ए का क्या होगा? चार होगा। शकरखोड़ा पक्षी क्या करता है? छोटे पेड़ों की डाली पर लटकता घोंसला शक्कर खोड़ा बनाता है, है ना जी। और इसमें क्या होता है, पतली टहनियाँ, सूखे कपड़े, कपड़े के चीथड़े आदि, पत्ते वगैरह सूखे। कलचिड़ी चिड़िया, कलचिड़ी चिड़िया जो रॉबिन हुड चिड़िया होती है ना साहब। अच्छा, कलचिड़ी क्या सड़क के किनारे पत्थरों के बीच अपना घोंसला, पौधों की टहनियाँ, जड़ें, बाल, रुई आदि मिलता है। अच्छा, बात करते हैं अब दर्जिन चिड़िया, टेलर बर्ड। तो टेलर जैसा काम करता है, सिलने का काम करता है, झाड़ियों पर दो पत्तों को नुकीली चोंच से सी करके, क्या सी करके, आप नहीं जानते उतना छोड़िए ना, सिलने का काम कौन करता है, टेलर बर्ड। डी नंबर तो आप जान गए। अच्छा, कोयल बी नंबर, बी नंबर भी जान गए कि यह घोंसला नहीं बनाता कोयल, है ना, तो एक नंबर इस आधार पे चुन लीजिए ना, उतना नहीं भी जानते तो फोर नंबर उत्तर। नेक्स्ट कहता है प्रश्न, तीन खाद्य पदार्थ का ऐसा समूह कौन सा है जिसके प्रत्येक सदस्य में लौह तत्व प्रचुर मात्रा में रहता है? तो लौह तत्व आपने पहले भी ऑफलाइन एग्जाम में देखा है, पालक यानी हरी पत्तेदार सब्जी, गुड़, आंवला, वन नंबर उत्तर, आगे तो पढ़ना ही नहीं है। लौह तत्व एनीमिया वगैरह होता है ना लौह तत्व की कमी से, बिल्कुल वन नंबर। हमारे देश के राष्ट्रपति द्वारा तो डॉक्टर जाकिर हुसैन ने लिखा है ना, उसी से ठंडा उसी से गर्म, तो थ्री नंबर हो जाएगा। एनसीईआरटी की पांचवी क्लास में दिया गया है। एक कार 1512 किलोमीटर दूरी कितना दिया है, डिस्टेंस 1512, दूरी को 28 घंटे में समय दे दिया, तो औसत चाल, तो चाल बराबर दूरी बटा समय, दूरी बटा समय, तो 1512 दूरी है, इसको भाग दीजिए आप 28 से, तो क्या आ जाएगा आपका, अट्ठाईस से भाग देते हैं तो 28 से भाग देते हैं और फिर 28 से भाग देकर मीटर प्रति सेकेंड है, बड़े वैल्यू से छोटे वैल्यू में जाना है, है ना साहब। तो पाँच बटा अट्ठारह से फिर इसको गुना कर दीजिए, हमारा उत्तर आ जाएगा दूसरा नंबर विकल्प। कितना, आप देखिए, आप भाग यदि दीजिएगा दोस्त, इसे डिवाइड कीजिए 1512 को 28 से, तो चौवन आया, तो चौवन आ गया 54, और 54 को छोटे वैल्यू पाँच बटा अट्ठारह से, मतलब इसे निकालते हैं ना, जैसे मीटर को सेकेंड में, मीटर को ये मिनट को हम पहले घंटे को, घंटे को मिनट में बदले तो एक घंटे में साठ मिनट, साठ मिनट, फिर एक मिनट में साठ सेकेंड, तो पाँच बटा अट्ठारह आता है।
तो हमने डायरेक्ट कर दिया पाँच बटा अठारह से अठारह तिया चौवन, तीन बार में और तीन पंचे पंद्रह, तो आया टू नंबर, यस। चलिए अब आगे बात करते हैं। हमारा प्रश्न है सिक्सटी सेवन नंबर कि हमारे देश के एक राज्य में परीक्षण करने पे पाया गया, माने तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचा बांस पर बनाया जाता है। असम की बात हो रही है ना, क्या असम की बात हो रही है? बिल्कुल आप देखते समझ जाइएगा। यहाँ मकान की दीवारें भी लकड़ी की बनी होती हैं। भारी वर्षा होने के कारण मकान की छतें ढालू होती हैं। बांस का ही सिलपट वगैरह लकड़ी का इस प्रकार ढालू नुमा बनाया जाता है। यह कौन सा राज्य? असम है। आप जानते हैं ना, असम वर्षा वाला इलाका है, जो पूर्वोत्तर राज्य हैं वहाँ बांस वगैरह ज़्यादा पैदावार होगा। हरा सोना भी कहा जाता है बांस को, हरा सोना, हाँ, ग्रीन गोल्ड। और आप यह भी जाने दोस्त, फैक्ट्स वगैरह, दस बारह फीट ऊंचा बनाया जाता है बांस पर, क्योंकि नीचे पानी वगैरह आ जाएगा ना, बाढ़ वगैरह, तो दस बारह फीट ऊंचे बांस के आम, वो पिलर आदि पे बनाया जाता है। यदि मीटर में बात करें तो तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचा, और लकड़ी वगैरह के तने से जो है ना ढालू छत ब-, बनाया जाता है। तो असम की बात हो रही है जी। चलिए, असम में बिहू नृत्य होता है ना, बिहू नृत्य फसल कटाई पर। असम में ही तो भेला घर बनाया जाता है, भेला घर बांस का ही बनाया जाता है, उसे जला दिया जाता है और लोग नृत्य करते हैं, डांस करते हैं फसल कटाई होने पर। जनरली चौदह पंद्रह जनवरी को वही तिलवा चूड़ा मकर संक्रांति उस अवसर पे है ना, फसल कटाई के अवसर पर। असम काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? असम में ही है ना। अच्छा जी, आ, ये जो है, अम, आ, ये क्या बोलते हैं, हैली राष्ट्रीय उद्यान, हैली, जिम कॉर्बेट, कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान हैली 1936 में, जिसका पुराना नाम हैली था। ये सब भी याद रखना है, फैक्ट्स वगैरह हैं। हम अपने इंस्टीट्यूट में ये सारी चीज़ें एकदम जो है ना बता बता के रटा दिए हैं। चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं मित्र। क्या है हमारा अगला प्रश्न? निम्नलिखित में तीन राज्य समुद्र, समुद्र तट बंगाल की खाड़ी। देखिए ये भारत हो गया, इधर आपका जो है ना बंगाल की खाड़ी वगैरह हो गया इधर पूर्वी क्षेत्र में। तो बंगाल की खाड़ी से कौन कौन सा सटा हुआ है मैप में बताए हैं। इधर आंध्र प्रदेश है ना, आंध्र प्रदेश, और इधर आपका तमिलनाडु वगैरह है। तमिलनाडु का ये रेखा यहाँ तक जाता है, यहाँ तक जाता है तमिलनाडु का ये रेखा, और उड़ीसा यहाँ पर है। तो ये तीनों सटे हुए हैं।
याद रखें एकदम मानचित्र, यहाँ हिंद महासागर है, यदि हिंद महासागर पूछता तो हम मार देते इधर, अरब सागर पूछता अरबियन ओशियन तो इधर मारते हम लोग, महाराष्ट्र वगैरह, गोवा, कर्नाटक, केरल। नहीं, चलिए हमारा दूसरा उत्तर होगा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न कहता है झारखंड में ग्राम सभा पंचायत लॉटरी द्वारा खेती के लिए भूमि का आवंटन करती है। हाँ, तो भूमि आवंटन में एक विशेष मात्रक यूनिट यानी टीन का प्रयोग करते हैं। इस यूनिट का अर्थ क्या होता है? तो अर्थ क्या होता है हमने बताया हुआ है। क्या? वह भूमि जिस पर कोई किसान एक टीन बीज बोता है, एक टीन बीज बोता है। अब कहता है एक नंबर कि वह भूमि जिससे, यानी कि भूमि में पैदा करके टीन में भर रहे हैं, गलत बात। बीमाएं इतना इतना नहीं, ये तो डिफिनिट कर दिया पचास से पचास का होना चाहिए, ऐसा तो एनसीईआरटी कहता नहीं है। वह भूमि जो लगभग एक हेक्टेयर इतना में, देखिए लॉटरी खेती होता है साहब, समझे। मिजोरम, मेघालय वगैरह ये भारत के पूर्वी जो राज्य हैं ना, पूर्वी राज्य, वहाँ पर विशेषतया होता है। तो आपका झारखंड भी तो उसके अंतर्गत आ गया ना। तो यहाँ झारखंड पूछ लिया, जबकि आज से पहले क्या पूछा है, मिजोरम के बारे में। विशेषकर मिजोरम में होता है लॉटरी खेती या झूम खेती भी तो होती है। बांस का डिजाइन नुमा बर्तन होता है, उसमें लोगों का चुनाव लॉटरी से किया जाता है। लॉटरी जिसका नाम पहले आएगा वो उतना टीन जमीन ले सकता है। पहले तो समझिए झूम खेती होता क्या है। यहाँ जंगलों में आग लगा दिया जाता है, जो खरपतवार हो गया और खरपतवार वगैरह जो भस्म बन गया, राख वगैरह, उसे खेतों में छींट देते हैं। यहाँ ट्रैक्टर वगैरह या अन्य चीज़ों से जुताई नहीं करते हैं, हल्का हल्का मिट्टी को हिला देते हैं, है ना। स्थानांतरित खेती, लॉटरी खेती या सीढ़ीदार खेती, इसी को तो कहते हैं। यहाँ दो चार प्रकार के फसल एक साथ उपजाए जाते हैं, दो चार प्रकार के फसल। तो और सीढ़ीदार खेती। अच्छा, सिंचाई यदि ज़रूरत, सिंचाई का तो प्रयोग करते नहीं हैं, लेकिन पूर्वी क्षेत्र में ही ड्रिप सिंचाई का प्रयोग करते हैं, यानी बूंद बूंद पानी जड़ों में दे देते हैं, पानी का भी नुकसान होने से बच जाता है। अच्छा जी साहब, लॉटरी हो गया, जिस आदमी का पहले नाम आया वो कोई बर्तन इतना, ठीक, एक समझिए ना शक्कर वाला बर्तन, टीन, तो उसमें जितना बीज अटेगा ना उसको फैलाइए इस ज़मीन पर, तो जितना ज़मीन पर एक टीन बीज बोया जाएगा उसी को कहेंगे एक टीन ज़मीन। और एक टीन में जितना बीज अटता है ना उसको कहते हैं एक टीन बीज, इसीलिए टीन खेती भी कहते हैं। हाँ, टीन खेती।
चलिए आप समझ गए हैं। अच्छा, झूम खेती में क्या होता है, और बड़ा बड़ा बांस वगैरह होगा ना, उसको काटिएगा। क्यों? बांस वगैरह में आग लग जाएगा तो पूरा जंगल नहीं जल जाएगा। वन संरक्षण अधिनियम 2007 में बना, इसके अंतर्गत 25 वर्ष से ज़्यादा या 25 साल रह रहा है तो वो जंगल संपदा साझा बैंक यानी सबके लिए होगा। वो सबसे पहले उन आदिवासी वहाँ के निकटस्थ स्थानीय लोगों के लिए वह संपदा होगी, संपत्ति होगी, जिसे साझा बैंक भी तो कहते हैं। तो इसीलिए बांस को जला रहे हैं आप तो अगल बगल के जंगलों को नुकसान भी नहीं पहुंचना चाहिए। राइट टू फॉरेस्ट एक्ट 2007 यह बात कहती है। इसीलिए बांस के संदर्भ में विकल्प में आप काटने का चुनाव कर सकते हैं, बाकी संदर्भ में नहीं करना है। हाँ जी। अच्छा, कीटनाशक खाद वगैरह उर्वरक प्रयोग होता है क्या? तो बोलिएगा नहीं होता है। फसल चक्रण दो चार पांच प्रकार के फसल उपजाए जाते हैं। कुछ वर्षों तक खेती छोड़ दिया जाता है, दूसरे जगह फिर चले जाते हैं जहाँ पर पशुओं के लिए भी चारा मिल जाए, है ना। और फस खेत को फिर खाली छोड़ देते हैं कुछ वर्षों तक। इसका कारण भी है ना, फिर से जो है ना उपजाऊ हो जाता है ज़मीन, है ना। और विशेषकर क्या पूर्वोत्तर राज्य में, यानी कि जो भी आपके जो है नॉर्थ साइड टाइप के नॉर्थ ईस्टर्न रीजन हैं, पूरब उत्तर यानी पूर्वोत्तर राज्य जो हैं, उत्तर पूर्वी राज्य ना, और नहीं तो पूर्वोत्तर आप कहिएगा, तो ये जानते ही हैं आप। चलिए साहब, अलग अलग प्रकार के फसल उपजाए जाते हैं। अन्य यदि देशों में बात करें तो साउथ माने कि जो भी आपके ईस्टर्न माने दक्षिण एशिया जो भी राज्य हैं, देश हैं, वहाँ भी उपजाया जाता है। आपके जो है ना अमेरिका, मध्य एशिया में भी झूम खेती होती है, साथ ही अफ्रीका में भी होता है, श्रीलंका में भी झूम खेती होती है। अलग अलग नामों से जाना जाता है। इसे काट और दग्ध खेती भी कहते हैं, यानी कि सॉरी काट माने स्लैश एंड बर्न बोले तो भस्म, दग्ध एवं भस्म खेती। क्या करते हैं, भस्म कर देते हैं ना, जला देते हैं ना, उसकी राखों को मिट्टी पे फैला देते हैं, है ना। शिफ्टिंग कल्टीवेशन इसी को कहा जाता है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन, स्थानांतरित खेती। इसी को स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर बता ही चुका हूँ। स्लैश एंड बर्न अर्थात दग्ध एवं भस्म खेती कहते हैं। हम्म, बिल्कुल याद रखें दोस्त, ये विशेषकर क्या आपके नॉर्थ ईस्टर्न असम, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, साथ ही साथ झारखंड भी आप लीजिए, पूर्वी क्षेत्र में ना है जी, यहाँ किया जाता है। वैसे आप बात कीजिएगा राजस्थान का, तो राजस्थान में भी ये खेती होता है, है ना जी। अच्छा, झारखंड में जो झूम खेती होता है ना, उसको कुरुबा नाम से जानते हैं। कुरुबा, क्या? कुरुबा, को हर्षुकार रो हर्षुकार वो आकार, कुरुबा खेती। झूम खेती को झारखंड में इस नाम से जानते हैं, कुरुबा खेती। ठीक है जी। हाँ <clears throat> चलिए, इतनी बात समझ गए। मध्य प्रदेश में इसी खेती को बेवर कहते हैं। क्या? बेवर, ब एकार व र, बेवर। और केरल में पोनम कहा जाता है। क्या? पोनम, केरल में पोनम, है ना। बिल्कुल, DTA Bhagalpur, आपको हर कुछ मिलेगा जी, जो खोजना है वो लीजिए। आपका रिजल्ट हमारी सबसे पहली सफलता का द्योतक होता है। बस यही सब कुछ है। एक इंस्टीट्यूट की पहचान उनके मित्रगणों से होती है और वही उनके भगवान होते हैं, वरना एक टीचर की औकात क्या एक विद्यार्थी मित्र के बिना। इसीलिए हम उनको सबसे पहली प्राथमिकता दे करके सर्वश्रेष्ठ शिक्षा देने का हमेशा प्रयासरत सफलतम प्रयास करते रहते हैं। और आपने देखा भी होगा हमारी संस्था के नॉलेज को, है ना दोस्त। चलिए जी मित्र, एक प्रश्न बार बार आता है, झूम खेती की मुख्य फसल, तो वो चावल होती है। इसीलिए तो आपसे इस बार सीटेट में पूछा भी, झारखंड में क्या होता है विशेष रूप से, तो धान यानी चावल, और चावल मुख्य फसल होती है। हाँ, पानी की आवश्यकता होती है जी, तो चावल मुख्य फसल याद रखिएगा, मक्का वगैरह नहीं। दो चार पांच प्रकार का फसल एक के बार उपजाया जाता है ना, तो चावल मुख्य फसल होता है झूम खेती में। चलिए दूसरा नंबर हमारा यहाँ उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की श्रृंखला में बढ़ते हैं दोस्त, दमदार जाने जी। <laughs> चलिए ठीक। झूम खेती के अंतर्गत झारखंड के किसानों द्वारा अपनाए जाने वाले तरीके के संबंध में कथन पर विचार कीजिए। आइए साहब, करते हैं विचार, जाते हैं बहियार। <laughs> चलिए देखते हैं। एक फसल कटने के पश्चात जमीन को कुछ वर्ष तक आराम करने देते हैं, मतलब ताकि फिर से उपजाऊ बने रहे, और दूसरे जगह फिर फसल लगाते हैं ना। खरपतवार, ये तो सही है, खरपतवार बांस आदि को उखाड़ कर खेत में जला देते हैं। क्या कहता है? उखाड़ कर खेत में जला देते हैं। देखिए साहब, खरपतवार कह रहा है बांस आदि, तो बांस को उखाड़िएगा नहीं साहब, बांस को आप काट दीजिए, क्योंकि जंगलों को नुकसान पहुंचेगा, इसको नहीं लेना है। बांस को छोड़कर कुछ और रहेगा ना सब कुछ, उसको डायरेक्टे जला देते हैं, बांस को लेकिन काटना है।
विकल्प में इस चीज़ का चुनाव किया कीजिए। खरपतवार की राख खाद के रूप में कार्य करती है। यस, मिट्टी पे फैला देते हैं जो राख होती है, स्लैश वगैरह। जब जमीन खेती के लिए तैयार हो जाती है तो बीज बोने से पहले उसे गहराई से जोता जाता है। अरे जोतते नहीं हैं, हल्का हल्का मिट्टी को लकड़ी या अन्य चीज़ों से थोड़ा हिला दिए। जैसे आप खीरा वगैरह, आप कद्दू वगैरह बोते हैं ना, कैसे ऐसे ऐसे लाठी से कोच देते हैं थोड़ा सा। डी विकल्प गलत है, ए और सी आपका उत्तर हो जाएगा। Three number A and C. हाँ बिल्कुल, बी को छोड़ना होगा आपको, बी नंबर ऑप्शन को। देखे <laughs> इसीलिए तो हम गहराई में जा कर के अपन लोग पोस्टमार्टम करते हैं। हमारे देश में हजारों वर्ष पूर्व कांसे, देखिए ब्रॉन्ज के बारे में दिया गया है, कांसा वगैरह आप जानते ही हैं कि ये क्या होता है, कॉपर, कॉपर जो तांबा होता है और टीन एस एन, उसका मिश्रण होता है कांसा। हजारों वर्ष पहले आदिवासी उपयोग करते आए हुए हैं। बर्तन बनाने में, मूर्ति बनाने में, तोप वगैरह, गोली वगैरह में प्रयोग करते हैं। यह जो है ना एल्युमिनियम से काफ़ी भारी होता है अन्य चीज़ों से। अपने घर में कांसा वगैरह जो है ना आपने देखा होगा शादी ब्याह में जोगिंद्रा को मिला था कौन चीज, थरिया लोटा, कथी के, कांसा के। आज भी तो लोटा वगैरह रखा होगा। फेंकना माइकन देखिए ना, ओकर बियाह हुआ था तो ससुराली में मिला था। <laughs> बाकी आप खुद समझदार हैं। चलिए फोर नंबर यहाँ उत्तर हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न कहता है किसी ट्रेन के मार्ग के समय सारणी का अध्ययन कीजिए। स्टडी स्टडी टाइम टेबल, तो टाइम टेबल का अध्ययन कीजिए। क्या कहता है? कहता है कि ये आपका टाइम टेबल दे दिया, गांधी धाम पहुंचने का समय माने छोड़ने का समय, माने ट्रेन इतना बजे खुली, डिपार्चर हुई, और डिस्टेंस इतना, क्या इतना, मतलब उपरोक्त टेबल के आधार इन दो ट्रेनों अर्थात गांधीधाम और सूरत के बीच ट्रेन की औसत चाल क्या है। तो गांधीधाम सूरत, देखिए ये आपका हो गया गांधीधाम और ये हो गया सूरत, ठीक। तो गांधीधाम आप देखिए पहुंचता, ये गांधीधाम ट्रेन कब खुली, छः पंद्रह में, पहुंच कब रही है, सोलह पंद्रह में ना दोस्त। तो छः पंद्रह से सोलह पंद्रह आप देखिए कितना हुआ दूरी, सोलह पंद्रह, देखिए छः है ना, छः से आप सोलह तक जाइए, शाम में चार बज के पंद्रह मिनट पे, तो दस घंटा ना हुआ। अरे छः से सोलह तक, देखिए छः से सोलह तक कितना, दस घंटा ना हुआ।
सोचिए ना, पंद्रह मिनट पंद्रह मिनट तो मेकअप हो गया, तो दस घंटा आपका जो है ना हो गया, समय लगा उसको। अच्छा अब देखिए किलोमीटर कितना, तो पाँच तीस नहीं पाँच सौ तीस किलोमीटर है। ये क्या है ना, पाँच सौ तीस किलोमीटर है, ठीक है साहब, पाँच सौ तीस किलोमीटर, तो पाँच सौ तीस किलोमीटर अब बटा दस घंटा भाग दीजिए, बटा दस घंटा से भाग दीजिए तो दस इकट गया, बच गया कितना, तिरपन किलोमीटर प्रति घंटा आ गया। थ्री नंबर आपका उत्तर हो गया, है ना। भाग क्यों दिए, आप जानते ही हैं कि चाल बराबर दूरी बटा समय, यानी डिस्टेंस बाय टाइम, तो थ्री नंबर आ गया। यस, ये फाइव थर्टी किलोमीटर दिया गया है, किलोमीटर। इसी को देता मीटर प्रति सेकंड में, किसमें, मीटर प्रति सेकंड में। तो ये जो आपका निकला तिरपन, तो तिरपन गुना पाँच बटा अट्ठारह कर देते। और यदि मिनट से पूछता घंटे में तो अट्ठारह बटा पाँच से गुना करते, समझे दोस्त। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, कन्नौज, हाँ वही जो यूपी में है, इत्र की नगरी कहा जाता है, है ना साहब, इत्र की नगरी, वही कन्नौज। हाँ तो चलिए ये तो आपका उत्तर उत्तर प्रदेश हो जाएगा। और जानिए फैक्ट्स को, ये भारत का ना एक मतलब यूपी में एक जो है ना जिला है, डिस्ट्रिक्ट है, उत्तर प्रदेश में है। कन्नौज शहर को क्या इत्र नगरी कहा जाता है, खुशबुओं का शहर कहा जाता है। यहाँ कई सारे पर्यटन स्थल वगैरह भी हैं। हाँ, पक्षी अभ्यारण्य जैसे बहोसी, बहोसी पक्षी अभ्यारण्य है, ठीक है साहब, लाख बहोसी पक्षी अभ्यारण्य। कन्नौज शहर गंगा नदी जो है ना वो बाएं तट पर है, ठीक। चलिए कन्नौज आपका एक नंबर उत्तर होगा। नेक्स्ट, अच्छा एक प्रश्न हमने यहाँ आपको बताया था, इसमें कुछ चीज़ें फैक्ट्स आप याद रखें। जो पीतल होता है ना, पीतल, वो कॉपर प्लस जिंक का मिला जुला रूप होता है। कॉपर, तांबा प्लस जिंक, कितना कॉपर, तो सत्तर प्रतिशत और तीस प्रतिशत जिंक, यानी जिंक होता है, जस्ता वगैरह। और कांसा जो होता है ना वो copper plus tin, S N का मिला हुआ रूप है, एस एन टीन, तो कॉपर प्लस टीन, तो नाइन्टी परसेंट तांबा होता है और टीन जो होता है टेन परसेंट होता है। और जर्मन सिल्वर जो कि आपका दिया गया है, है ना, जर्मन सिल्वर जो होता है वो कॉपर प्लस जिंक और plus nickel, copper plus zinc और प्लस निकेल, तो साठ प्रतिशत कॉपर और बीस प्रतिशत जिंक और बीस प्रतिशत निकेल रहता है। एक होता है रोल्ड गोल्ड, यानी रोल गोल्ड जिसको बोलते हैं ना, गोल्ड नहीं पहने मार झुमकी एकदम नईकी नवेली चमकाती है गल्ला में पहन के, वही रोल गोल्ड, रोल्ड गोल्ड। वो कॉपर प्लस एल्युमिनियम होता है, समझे, ए एल। तो कॉपर होता है नाइन्टी परसेंट और एल्युमिनियम होता है टेन परसेंट। याद रखें फैक्ट को दोस्त, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं साहब अपने प्रश्न के पड़ाव की ओर। कहता है प्रश्न, पेट्रोल और डीजल का मूल्य ना अध्ययन करना है, स्टडी करना है। फाइव क्लास की एनसीईआरटी नोट्स में दिया भी गया है आपको, है ना साहब। चलिए, तो पेट्रोल डीजल तो आपको बोला जा रहा है वृद्धि की दर टेन परसेंट नाइन परसेंट, माने कितना क्या है दर, यानी रेट निकालना है आपको दर, ठीक। 2020 में एक लीटर डीजल मिलता था इक्यासी रुपया और पेट्रोल बिरानवे, अब फिर जो 2021 में इतना रुपया इतना, तो यहाँ से यहाँ तक आप देखिए, यहाँ से यहाँ तक कितना बढ़ गया, इक्यासी रुपया था तो नब्बे बहत्तर, यानी दस रुपया बहत्तर पैसा दाम बढ़ गया। और ये बिरानवे एक सौ दो, बिरानवे एक सौ दो, यानी कि दस रुपया बारह पैसा इंक्रीमेंट हुआ, बढ़ोतरी हुआ, है ना। तो आ, निकाल लीजिए कैसे, P two minus P one अब बटा पी वन और गुना हंड्रेड, तो ये वृद्धि दर आपका निकल जाएगा। तो वृद्धि दर निकल गया साहब, कितना, ग्यारह परसेंट इधर बारह परसेंट आया, बारह परसेंट इधर आ गया, और फिर उसके बाद जो है आपका ग्यारह परसेंट, तो बारह परसेंट और ग्यारह परसेंट आपका निकलेगा, बारह परसेंट एंड ग्यारह परसेंट। हम्म चलिए, ये ना ऑब्लिक दिया गया, ऑब्लिक मतलब बारह परसेंट एंड ग्यारह परसेंट या फिर बारह परसेंट या ग्यारह प्रतिशत, माने ये इंग्लिश में है और ये हिंदी में है, ये इंग्लिश में है और ये हिंदी में दिया गया है, इतनी बात है, ठीक है जी। ये इंग्लिश में दे दिया और इधर हिंदी में दे दिया, चीज एक ही है। तो बारह परसेंट इधर बढ़ा और ग्यारह प्रतिशत इधर बढ़ा पेट्रोल वाले में, ठीक। हमारा उत्तर थ्री नंबर हो गया। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय में त्योहार का एक समूह जो पूर्णिमा के दिन, लीजिए पूर्णिमा के दिन क्या, वही गुरु नानक जयंती, रक्षाबंधन वगैरह, हाँ, महात्मा बुद्ध का परिवार निर्माण, जन्म, ये सब पूर्णिमा में ही तो हुआ था।
तो होली पूर्णिमा में मनाते हैं, रक्षाबंधन, गुरु नानक जयंती और रहता महात्मा बुद्ध का जन्म वगैरह या मृत्यु वगैरह पूर्णिमा में। थ्री नंबर उत्तर होगा। दिवाली तो अमावस्या यानी घना जो है ना रहता है, क्या काली अंधेरी रात रहती है। मकर संक्रांति ठंडा का समय, तो वहाँ भी जो है ना वो मतलब वो नहीं, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पूर्णिमा, पूर्णिमा फुल मून लाइट, ऐसा तो नहीं होता है। चलिए तीसरा उत्तर है, फैक्ट्स वगैरह देख लें। चलिए प्राइमरी स्तर पर ईवीएस की पाठ्य पुस्तक की रचना ध्यानपूर्वक की, इससे विद्यार्थी में सीखने सिखाने के दौरान गलत अवधारणा न बन सके, तो इसके लिए क्या करवाइएगा, सबसे उपयुक्त क्या होगा? हाँ, सबसे उपयुक्त क्या हो जाएगा? देखिए ऑप्शन नंबर, प्रत्ययों को, प्रत्यय माने कॉन्सेप्ट, अवधारणा का विस्तार किया जाता है जिससे स्पष्टीकरण हो सके, गलत प्रत्यय न बने, यानी बच्चे गलतियां न करें। अरे यार गलतियां ही तो हैं जो बच्चों को संसाधन के रूप में काम करती हैं, आगे बढ़ने में मदद करती हैं। थॉर्नडाइक ने त्रुटि एवं प्रयास का सिद्धांत दिया भी तो, कहा भी तो कि हमने आपने जीवन में कई सारी गलतियां की, जोड़ घटा गुना भाग, हमने गलतियां कर करके सीखा। तो बच्चे गलत न करें, गलत प्रत्यय न दें, तो गलत बात है ना। एक नंबर महत्वपूर्ण प्रत्यय की परिभाषा, परिभाषा रट्टाफिकेशन गलत बात। संज्ञा सर्वनाम आपने हमने यादें तो किया, संज्ञा की परिभाषा अन्य परिभाषा, तो परिभाषा रटंत विद्या नहीं जाएगी। ऐसे प्रत्यय जो कम आयु के विद्यार्थी को समझ में न आए उन्हें परिचयात्मक उत्तर पर दिया जाता है। समझ में न आए उन्हें परिचयात्मक यानी कि परिचय वगैरह से जोड़ करके। अच्छा जी, C number concept which can not be perceived by young students, मतलब जो कम आयु के विद्यार्थी को समझ में नहीं आता है, तो जब छोटे बच्चों को ना समझ में आए तो उन्हें क्या दीजिए, बाहरी दुनिया से परिचय करवाइए। कितना बेहतरीन बोल रहा है, पढ़िए ना विकल्प को दो तीन बार, समझ जाइएगा कि यदि छोटे बच्चे हैं <clears throat> तो उनको नहीं समझ में आ रहा है तो बाहरी दुनिया से जोड़िए, परिचय वगैरह दीजिए, उदाहरणों से जोड़िए। थ्री नंबर उत्तर उपर्युक्त नहीं होगा जी। चलिए बहुत बढ़िया प्रश्न। सामुदायिक संसाधन को प्राथमिक स्तर सामुदायिक संसाधन यानी मूर्त वस्तु से जोड़िए, बच्चे के पूर्व दुनिया से अनुभवों से जोड़िए, और सी नंबर में क्या है, यह अनुभव से सीखने का अवसर देता है। कहता है ईवीएस विद्यार्थी अनुमान लगाते हैं एक छोटे डिब्बे भरने के लिए कितने चने के दाने की आवश्यकता होगी इस क्रियाकलाप के लिए। तो इस क्रिया क्रियाकलाप के लिए क्या अनुमान लगाना, माने अनुमान लगाना। और अनुमान लगाते कैसे हैं, चाक्षुषीकरण करके, क्या करके, अवलोकन करके, दृश्यावलोकन, मनस दर्शन, मानसिक चित्रण, विजुअलाइजेशन, ऑब्जर्वेशन, प्रत्यक्षीकरण।
देख करके ये वस्तु छोटा है, ये वस्तु बड़ा है, तो अनुमान ही तो लगाते हैं। फोर नंबर उत्तर। रहता अवलोकन तो अवलोकन मारते। पेड़ पौधे एवं पशु एवं मित्र नामक थीम है ना साहब, छह गो थीम है, चार गो उप थीम है उसका। तो कहता है ऐसा क्यों, क्यों इसका प्रयोग किया गया है? तो विद्यार्थी को इस योग्य बनाना कि पेड़ पौधे पशु को अपने परिवार का हिस्सा माने। हाँ बिल्कुल सही बात है। पर्यावरण की विषय वस्तु को अपना हिस्सा मानेंगे तभी तो संवेदनशील होंगे, जागरूक होंगे। जो भी रिसोर्सेज हैं, संपदा है, संसाधन है, उसका सीमित रूप में उपयोग करेंगे जब पर्यावरण की चीज़ों को अपना मानेंगे, है ना। आज भी बहुत सारे लोग पानी खोल दिए हैं, टंकी से पानी बह रहा है, तो अपना नहीं मानते। <laughs> तो हुनकर वालियों को ना अपना नहीं मान के दोसर जो है ना भगवा ले जाता है। पेड़ पौधे एवं पशुओं के प्रति विद्यार्थी में संवेदनशीलता, मैंने क्या बताया, जहाँ संवेदनशीलता आ गया ईवीएस उत्तर लेगा। क्योंकि संवेदनशील का मतलब टू अवेयर, माने जागरूकता प्रदान करना, जागरूक बनाना। बी नंबर भी बढ़िया। उन रूढ़िबद्ध धारणाओं को तोड़ना, माने रूढ़िबद्ध धारणा मत कीजिए, जेंडर पक्षपात, भेदभाव, तो बेहतरीन तो है ए बी सी, है ना, सारा ऑप्शन सही है। Four will be the right answer. Next, प्राथमिक स्तर से ईवीएस पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य विद्यार्थियों को किस योग्य बनाना है? तो किस योग्य बनाना है, देखिए कहता है कि वे कौशल अर्जित जिनमें वे स्वतंत्र रूप से पर्यावरण को बचाने हेतु क्रियाकलाप करें। कौशल अर्जित कीजिए जिससे वे स्वतंत्र रूप से यार अंतःक्रिया करके, सामाजिक अंतःक्रिया अकेले नहीं कर पाइएगा, अकेले तो फिर ज्ञान का निर्माण कहाँ होगा। वाइगोत्स्की ने भी दिया सामाजिक सांस्कृतिक अंतःक्रिया, समन्वय क्रिया, सहसंबंध, माने एक दूसरे से रिलेशन। और समाज या पर्यावरण क्या है, एक दूसरे से मिलजुल करके सीखने का, रक्षा करने का ही तो प्रक्रम है। स्वतंत्र नहीं, सामूहिक होना चाहिए यहाँ पर, इसीलिए गलत। उच्च प्राथमिक स्तर की पढ़ाई है तो एकदम पीएचडी करवा दीजिए, निम्न स्तर कौन पढ़ेगा? क्या समावेशी कक्षा में सभी उच्च स्तर पर ही सीख पाएंगे? गलत। विद्यार्थी को कक्षा की शिक्षा को स्कूल के बाहरी वातावरण से जोड़िए, थ्री नंबर उत्तर, यानी किताबी ज्ञान को बाहरी दुनिया से जोड़िए, एक्सटर्नल वर्ल्ड से। रुचि का परंपरागत विषय में, परंपरागत का मतलब पूर्वाग्रहित, जो शुरू से चला आ रहा है, रूढ़िवादी, उसके विषय में रुचि, तो रूढ़िवादी परंपरागत कन्वेंशनल गलत होगा ना।
गलत होगा ना साहब, एक लड़की ये काम नहीं कर सकती है, एक लड़की को गृह विज्ञान लेना चाहिए, जेंडर बायस, जेंडर स्टीरियोटाइप, आपने उदाहरण तो सुना है, आपको कई बार क्वेश्चन भी पूछे गए हैं। फोर नंबर भी गलत, परंपरागत नहीं, अपरंपरागत रहता तो हम मान सकते थे, गैर औपचारिक उदाहरण बोलता, गैर औपचारिक उदाहरण तो हम फिर मान भी सकते थे, औपचारिक नहीं, परंपरागत नहीं। Three will be the right answer. Next कहता है कक्षा एक और दो में ईवीएस में निर्धारित पाठ्य पुस्तक नहीं है, मतलब ईवीएस नहीं चलता है, आप जानते हैं ना, हमने भी आपको थ्री क्लास फोर क्लास फाइव से पढ़ाया, क्योंकि सरकार ने एनसीईआरटी ने लागू ही नहीं किया, तो क्यों नहीं लाए लागू किया? ईवीएस की बातों को ना गणित एवं भाषा से जोड़ करके सिखा दिया जाता है, गणित एवं भाषा, तो यहाँ थ्री नंबर में विकल्प में है ना, गणित एवं भाषा के साथ इंटीग्रेट करवा देते हैं, एकीकृत करवाते हैं। Three will be the right answer. Next कहता है विद्यार्थियों में पौधों एवं वृक्ष के प्रति संवेदनशील बनाने के लिए तो सर्वाधिक उपयुक्त क्या होगा, सबसे इफेक्टिव क्या होगा? लकड़ी के लट्ठे का गोदाम दिखलाइए, यानी मूर्त दुनिया से बाहरी दुनिया से जोड़िए बच्चों को, तो बेहतरीन तो है। तभी तो लकड़ी का कटा हुआ लट्ठा देखेगा गोदाम में, तो अरे रे रे इतना पेड़ काट दिया मनुष्य ने अपने स्वार्थ के लिए, अपने पैसे कमाने के लिए, तो एक नंबर तो सही है। वन को काटने से बचाने के लिए पोस्टर बनाना, कभी भी ईवीएस में पोस्टर मत लीजिए, ये किताबी ज्ञान को बढ़ावा देता है, नारा लिखना, स्लोगन वगैरह। बी नंबर गलत है साहब। वन के संरक्षण पर नाटक, नुक्कड़ नाटक, कविता, रोल प्ले, नाटक मंचन, ड्रामाटाइजेशन, ये सब क्रियात्मक गतिविधि है, बच्चों को क्रियाकलाप करवा देती है, जिससे बच्चे का संवेदना यानी कि सेंस ऑर्गन सबसे ज़्यादा डेवलप होता है, यानी क्रियात्मक गतिविधि लर्निंग बाय डूइंग करते हैं, तो सी नंबर भी तो आपका सही है। एक पेड़ को अपनाना, उनकी देखभाल करना, इससे ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल, प्रायोगिक यानी लर्निंग बाय डूइंग क्या हो सकता है? तो A C D, one will be the right answer. Next, एक ईवीएस की शिक्षक के विविध ज्ञान को मूल्यांकन करने हेतु कौन सी पद्धति सही है? मूल्यांकन करने के लिए कौन सी पद्धति सही है, अब बताइए। कहता है मानकीकृत, मैंने बताया था मानकीकृत, ऑथेंटिक, मानक या औपचारिक वाला, ये सब चीज़ नहीं लीजिए उत्तर साहब, क्योंकि किताबी ज्ञान से जोड़ते हैं। बाहरी तो होता है अनौपचारिक, बच्चे के प्राकृतिक वातावरण से जोड़ना, अनौपचारिक, क्या अनौपचारिक, अमानकीकृत, अमानकीकृत जिसे इनऑथेंटिक बोलते हैं, अनस्टैंडर्ड बोलते हैं, है ना।
तो मानकीकृत कभी चुनाव ना करें, अपन बात मान लें और नहीं तो बात आपकी है, आप मारिए साहब, हम कौन ची करूँगा, चापाकल में थोड़े धौंस दे दूंगा, अंजुली में थूक बकोट करके थोड़े नाक डुबा के मर जाऊंगा, मत मारिए इतने को बात। शिक्षक द्वारा बनाए गए उपकरण जो शिक्षक की अपनी शिक्षण के अनुकूल, क्या अपनी शिक्षण के अनुकूल, तो ओकरा से हमरा की लेना देना है, बाल केंद्रित है ना, शिक्षक केंद्रित शिक्षण प्रणाली थोड़े ही है। बच्चों को सिखाना है ना, तो बच्चों की प्रणाली, बच्चों की मानसिक क्षमता, योग्यता, अनुरूपता के आधार पर होना चाहिए, ना कि अपनी शिक्षण किसके, शिक्षक के, गलत होगा ना। परीक्षा विभाग द्वारा विकसित किया गया सर्वमान्य टेस्ट, माने परीक्षा के द्वारा मतलब यूनिवर्सल रूप से मानने पड़ेगा। अरे बच्चे की योग्यता, क्षमता, उसके भाषिक परिवेश, बैकग्राउंड, परिपुष्ट, परि क्या बोलते हैं, परिप्रेक्ष्य, पृष्ठभूमि से जोड़ के न होना चाहिए। चौथा, शिक्षक द्वारा बनाए गए उपकरण जो उसके विद्यार्थी और उसकी शिक्षण प्रणाली के स्थानीय प्रसंग के अनुकूल, स्थानीय होता है ना, स्थानीय से वैश्विक, यानी मूर्त दुनिया से अमूर्त दुनिया, नियर टू फॉर, यानी स्थानीय से वैश्विक, near to globalization, near to far की ओर जोड़िए, यानी मूर्त वस्तु दिखाइए बच्चे को, नदी, नाले, तालाब, फील्ड ट्रिप, क्षेत्रीय भ्रमण करवाइए। फोर नंबर बेहतरीन विकल्प है और यही हमारा उत्तर होगा। नेक्स्ट, आदर्श रूप में कौन सा विकल्प विद्यार्थी द्वारा किया गया क्रियाकलाप के पश्चात उनके सीखने को दृढ़ करेगा, माने पढ़ाई लिखाई ईवीएस उसको बढ़ावा देगा। तो घर पर क्रियाकलाप कराना, काहे स्कूल में ना है शिक्षक द्वारा क्रियाकलाप, काहे घर पे ना है, और घर पे और बाहर दोनों को यानी आपसी विचार विमर्श, डिस्कशन, थ्री नंबर उत्तर होगा। इसमें तो सारे पक्ष को ले लिया ना, आप देखिए ना, कहता है डिस्कशन इन द क्लासरूम, जहां आपको ऑप्शन में मिलता है ईवीएस में चर्चा में शामिल करना चाहिए, आपका उत्तर लेता है। कारण क्या आप समझ गए ना। ईवीएस की कॉपी में रिकॉर्ड बनाए रखना, माने दर्ज कीजिए, बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आ सके, ऐसा थोड़े उद्देश्य होता है, इससे थोड़े जो है ना बच्चे का ज्ञान दृढ़ होगा, अस्थाई होगा। नेक्स्ट, उपयोग ईवीएस शिक्षकों के लिए विद्यार्थी प्रमाणिक, प्रमाणिक कह रहा है सीखने की क्षमता का आकलन करने के लिए, ऑथेंटिक टाइप का, तो क्या पोर्टफोलियो लिखा जाता है विद्यार्थी के द्वारा, अभिभावक के द्वारा, शिक्षकों के द्वारा भी, एक प्रकार का पोर्ट माने आसानी से, फोलियो फाइल ढोने वाला, यानी कि घर और बाहर हर चीज़ से जुड़ा हुआ उनका मजबूती, स्ट्रांगनेस, अच्छाई और बुराई, कॉन्स यानी कमजोरियां भी लिखी रहती हैं। तो हर चीज़ डे बाय डे माने दैनिक क्रम का विकास का लेखा जोखा रहता है। बिजनेसमैन भी तो बिजनेसमैन भी तो एक प्रकार का पोर्टफोलियो बनाते हैं, एक कार्यपत्रक एक फाइल में रखते हैं। थ्री नंबर उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट कहता है हम चीज़ें कैसे बनाते हैं। हाँ, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, है ना आपका छठा theme, things we think and do, चीज़ें जो हम सोचते हैं और जो बनाते हैं, जो हम करते हैं, बनाते हैं। तो कौन सी युक्ति सर्वाधिक स्रोत के रूप में कार्य करेगा बताएं। किसी ऐतिहासिक भवन का भ्रमण, यस ऐतिहासिक भवन माने उसमें गिट्टी, बालू, सीमेंट, अगल बगल का नदी, नाला, समुद्र, सबके बारे में बच्चा जानेगा, चिंतन करेगा, यानी मूर्त दुनिया से जोड़िए बच्चे को। वन नंबर बेहतरीन विकल्प आपका उत्तर होगा। कहता है टू, विभिन्न क्षेत्र के द्वारा लोगों को सिर पर धारण करने वाला पहनावा, यानी पगड़ी, पगड़ी वगैरह से तो कपड़े का केवल पगड़ी के बारे में ही न जान पाएगा, ज़्यादा क्रियात्मक गतिविधि थोड़े हो पाएगा, ज़्यादा सृजनात्मकता क्रिएटिविटी थोड़े आएगा, वो तो केवल एक नंबर में आपको दिख रहा होगा, टू नंबर कम उपयुक्त होगा। संदर्भ पुस्तकें, यानी जो भी पुस्तकें हैं से विभिन्न प्रकार के बर्तन के विषय में, खाली बर्तन के बारे में इंस्ट्रक्शन, यानी किताबी ज्ञान से जोड़ा जाने वाला बात, इंस्ट्रक्शन दीजिए, है ना, तो यह भी गलत, माने कम उपयुक्त होगा। माने ज़्यादा से ज़्यादा किसमें बच्चा सीख सकेगा, तो एक नंबर में। खेती के प्रकार से संबंधित औजार लीजिए, औजार को साझा करना, औजार कौन कौन सा उपकरण प्रयोग होता है, यही लिखा रहता, खेत वगैरह घुमाइए और खेत कैसे कैसे होता है, क्या क्या उसका गुण अवगुण है, तब तो हम इसको भी उत्तर ले लेते, उपयुक्त होता। यहाँ औजार के केवल बात कर रहा है, फोर नंबर भी ज़्यादा उपयुक्त नहीं होगा, one will be the right answer. तीसरी कक्षा के विद्यार्थी अपने परिवार के सदस्य के विषय में सीखते हैं। चौथी कक्षा में परिवार वृक्ष की ओर बढ़ते हैं, क्या, फैमिली ट्री। तो पांचवी कक्षा में परिवार परगमन के विचार की तरफ बढ़ते हैं। आप जानते हैं थीम में पाठ्यचर्या उपागम है, तो परिवार एवं मित्र क्या होता है ना, तो बच्चे को स्थानीय यानी मूर्त दुनिया से जोड़ते हुए वैश्विक दुनिया की ओर ले जाता है। बाकी सब तो आगमन का विरोधी यानी निगमन का उदाहरण है। यही एगो आगमन यानी मूर्त दुनिया से जोड़िए, तब वैश्विक अमूर्त दुनिया से जोड़िए, ज्ञात के बारे में बताइए तब अज्ञात के बारे में, तो तीसरा ना आपका उत्तर होगा।
नहीं हो क्वेश्चन पढ़ते तो विकल्प उत्तर मार देते, क्योंकि ईवीएस या अन्य विषय का फंडा ही है कि मूर्त से अमूर्त, concrete to abstract, known to unknown, specific, उदाहरण दीजिए फिर नियम यानी सामान्यीकरण, उदाहरण से माने स्पेशल, स्पेसिफिक से जनरलाइजेशन, उदाहरण से सूत्र की ओर। चलिए आगे अठासी नंबर प्रश्न देखते हैं मित्र। उम्मीद करता हूँ रोक के देखिएगा, आपको एक कक्षा में आपका ईवीएस बहुत हद तक सार्थक एवं सफल सिद्ध होगा। कहता है कि which of the following is an important element for teacher to consider an EVS lesson plus plan, माने अध्यापक को पर अध्यापक को पर्यावरण अध्ययन के पाठ योजना, लेसन प्लानिंग वगैरह विचार करना चाहिए। तो किस पर विचार करना चाहिए? अनुदेशन विशिष्ट उद्देश्य, यानी विशिष्ट उद्देश्य, अनुदेशन इंस्ट्रक्शन वगैरह देना है, स्पेशल ऑब्जेक्टिव यानी विशेष उदाहरण दीजिए, हाँ विशेष ऑब्जेक्टिव उद्देश्य, बिल्कुल सही बात है। पर्यावरण अध्ययन अध्यापक को इस पर विचार करना चाहिए। छात्रों की पर्यावरण सजगता, सजगता माने क्या? पर्यावरण सजगता, पर्यावरण के बच्चा, पर्यावरण के प्रति, पर्यावरण के प्रति बच्चा क्या हो सके, सजग हो सके। प्रमुख अवधारणाएँ और प्रक्रिया कौशल माने प्रक्रिया, प्रोसेस, लर्निंग बाय डूइंग, चिंतन करना बेहतरीन है। डी सामान्य उद्देश्य, सामान्य उद्देश्य, जनरल ऑब्जेक्ट, बिल्कुल सामान्य उद्देश्य भी होना चाहिए, सामान्य उद्देश्य को भी परिपुष्टित कीजिए, बच्चों को बताना है, और विशिष्ट उद्देश्य भी। ए बी सी डी चारों उत्तर आपका होगा। अब देखिए किसी विकल्प में है ए बी सी डी, नहीं है, तो नहीं है तो अब आप बौद्धिकता का इस्तेमाल कीजिए। सजगता का मतलब संवेदनशीलता, जागरूकता मैंने बताया था, इसीलिए बी भी सही होगा। तो ए बी सी डी नहीं है किसी विकल्प में, तो आप विशिष्ट उद्देश्य और सामान्य उद्देश्य ये तो लेवे कीजिएगा, सरल बात और जटिल बात दोनों को बताइएगा। ए और डी को काट नहीं सकते, तो ए और डी तो चौथा विकल्प में न है, इसीलिए फोर नंबर को उत्तर बनाइए आप और सी नंबर को ले लीजिए। माने ए विकल्प और डी विकल्प आप नहीं काट सकते दोस्त, मैंने यही बताया आपको। नेक्स्ट, दृष्टि बाधित बचाइए, बच्चा विजुअल इम्पेयरमेंट है, देखने में प्रॉब्लम है, तो क्या करवाइए बच्चे को? तो साहब देखिए कितना दमदार प्रश्न है। एक प्रश्न सुनिए, बच्चा श्रवण बाधित है, यदि लिसनिंग इम्पेयरमेंट है तो क्या करवाइए? देखने उपयुक्त संसाधन वगैरह, बड़ी बड़ी जो है ना आ, ये आ, देखने उपयुक्त बच्चे को आगे बैठाइए, बच्चे आपके लिप्स को जो है ना रीडिंग करेंगे और उसी से समझने लग जाते हैं। बच्चे को देखने वाली विषय वस्तु ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करवाइए, तो श्रवण बाधित में जाता है। अब प्रश्न है यहाँ दृष्टि बाधित, देखने में प्रॉब्लम है बच्चे को, तो आइए श्रवण पाठ्य वस्तु तैयार कीजिए, सीडी प्लेयर वगैरह, हाँ सुनने वाला गतिविधि, चूँकि देखने में प्रॉब्लम है तो सुनने वाली गतिविधि को बढ़ाएगा एक टीचर, बेहतरीन बात है, एक नंबर। फिर है स्पर्श वस्तु या बड़े अक्षर में, क्या बड़े अक्षर जैसे ब्रेल लिपि सब होता है ना, उभड़ा हुआ रहता है, वैसे ही थ्री डी आकृति वाला जो पिक्चर होता है त्रिविमीय, आप इस बार देखिए ना, देखने वाले में ना यदि बच्चे को दिक्कत है तो थ्री डी भी उत्तर लिया है, क्यों? उसमें ऊंचाई भी रहता है, यानी उभड़ा हुआ रहता है, जिसे स्पार्शिक कहते हैं, स्पार्शिक अर्थात स्पर्श कर सके बच्चा, छू सके और छूते हुए बच्चा जो है समझ सके, यदि देख नहीं सकता है फिर भी। स्पार्शिक वस्तु यानी टेक्टाइल मटेरियल, क्या tactile materials, large printed, B भी सही है साहब, विषय वस्तु का उपयोग। सी अवधारणा की सरल चित्रों के द्वारा, क्या सरल यानी किताब में सबके लिए एक जैसा, तो सरल बच्चा भला समझ पाएगा हाथों से छू करके, तो सरल क्यों होगा। मूर्ति या ठोस वस्तु द्वारा व्याख्या की जाए, क्या यानी किताबी ज्ञान से जोड़िए, व्याख्या, लेक्चर वगैरह, इंस्ट्रक्शन, तो ऐसे भी गलत है सरल चित्र के कारण, सी नंबर गलत हो गया। डी नंबर, जहाँ तक संभव हो पाठ्य वस्तु यानी किताबी ज्ञान को मूर्त वस्तुओं से जोड़िए, मूर्त वस्तु का उदाहरण दीजिए, साथ ही वैसी वस्तु बच्चों को दीजिए ताकि छू सके, तो डी भी बढ़िया है। फोर नंबर आपका उत्तर होगा A B D. Next and last question, Salim प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थियों जल के विषय में पढ़ाने के लिए क्षेत्र भ्रमण यानी फील्ड ट्रिप पर ले जाना चाहता है। हाँ तो देखें जल संचयन यंत्र यानी युक्ति वगैरह बताइए, वाटर हार्वेस्टिंग प्लांट होता है ना कि जैसे छत पर पानी जम गया तो एक पाइप वगैरह, पाताल तोड़ वगैरह पाइप लगाइए, पाताल तोड़ कुओं का भी निर्माण करवाइए, कुआँ का, यानी वर्षा जल या बाढ़ वगैरह जब कभी आता है तो वो पानी धरती की गहराई में लेयर में फिर से जा सके, तो जल संचय यंत्र को वाटर हार्वेस्टिंग यंत्र भी बोलते हैं। जोहड़ वगैरह, जोहड़ क्या होता है, वही वही जोहड़ माने गहराई तक जो है ना खोदते हैं ताकि जल संचय हो सके। बावड़ी आदि का उपयोग करवाइए, यस वर्षा, अरे जोहर नहीं समझे ना, सोचिए ना तालाब जैसा या फिर जो है ना ऐसे जो है ना खड्डा टाइप का खान दिए, वर्षा पड़ेगा उसमें जमा होगा, फिर फिटकिरी पोटास एलम या फिर उसमें C A O C O three मतलब ब्लीचिंग पाउडर वगैरह डाल दीजिए, तब पीने के काम में आएगा। तो बावड़ी बनवाइए, तालाब आदि, जोहड़ आदि का, यानी ए बी सी तो बढ़िया है। अब खेजड़ी का वृक्ष, खेजड़ी का वृक्ष ये क्यों दे दिया, बुर्बक बना रहा है क्या? फोर नंबर आपका उत्तर हो जाएगा।
है ना मित्र? चलिए अब आप समझ चुके हैं। नेक्स्ट मित्र मिलते हैं अगली दमदार वीडियो में। खेजड़ी तो आपका राजस्थान का है ना, खेजड़ी का वृक्ष, खेजड़ली वगैरह गांव है, है ना। बच्चे इसकी छांव में खेलते हैं, साथ ही साथ जो है यहाँ जो भी बीज गिर जाते हैं अच्छे से उपज जाते हैं। और आप खेजड़ी जानते ही हैं, इसकी फली सब्जी बनाने के काम में आती है, इसके पत्ते जो है मवेशियाँ खाते हैं। खेजड़ी का जो वृक्ष होता है राजस्थान में पाया जाता है, विशेषतया मरुस्थल वाला जो इलाका है, इसे एकदम पानी का नए मात्रा आवश्यकता चाहिए। हाँ, एकदम घोंजा घोंजा टाइप का होता है, घना वृक्ष होता है। लोग इसकी छाह में बैठते हैं, ठहरते हैं। हाँ, इसकी छाल वगैरह से दवाई बनाते हैं, इसका लकड़ी में कीड़ा नहीं लगता है। कितना एकदम कल्प वृक्ष है, इच्छा वृक्ष। चलिए फोर नंबर आपका उत्तर हो जाएगा। खेजड़ी अनीता बिश्नोई, अमृता बिश्नोई थी ना, बिश्नोई समाज से। किस समाज से? तो बिश्नोई से अमृता बिश्नोई। खेजड़ी वृक्ष काटने से बचाने के लिए क्या कर रही थी? वो पेड़ से चिपक गई, ठीक चिपको आंदोलन सुंदरलाल बहुगुणा के जैसा ही है ना। तीन सौ साल पहले खेजड़ी वृक्ष काट काट के राजा महाराजा महल बनवाते थे, तो क्या करती अमृता बिश्नोई और वे इसके ग्रुप के लोग चिपक गए, यानी कि पकड़ लिया पेड़ों को, काटने नहीं देंगे, तुम काटोगे हमरा लाश लाश से गुजरना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्त, कहाँ बढ़िएगा, आगे क्वेश्चन ही नहीं है। नेक्स्ट दमदार वीडियो में लाइक शेयर सब्सक्राइब अच्छा लगे तो कर दें, वरना कोई बात नहीं, आप भी अपने महल में देवरो मास्टर अपन झोपड़ी में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।